नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी अपने बढ़ते हुई वजन से बहुत जादा है परिशान, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपोर्टन्ट है। या फिर आपके शरीर में कॉलिस्टरॉल लेवल बहुत बढ़ चुका है। तो आज आपके किचन में मौजूद एक छोटी सी चीज आपके सारी तकलीफों को जड़ से खतम कर सकती है। इस्तमाल हमें पता चल जाए तो ना जाने हम बहुत सारी बिमारियों का जड़ से इलाज कर सकते हैं घर बैठे बैठे। और सिरफ इसके बारे में मैं नहीं बलकि हमारे आयोवेट की किताब अश्रांग हिर्दे में बहुत साल पहले महरिशी बांगवर जी ने लिखा था कि अजवाइन वात और पित नाशक है। अब आपको ये जाना बहुत जरूरी है कि वात होता क्या है और वात अगर हमारे शरीव में बढ़ जाए या उसको संतूलन विगड़ जाए तो हमारे शरीव में कौन-कौन से रोग उत्पन हो सकते हैं। तो चलिए पहले उस बारे में जान लेते हैं। आपके शरीर में कमजोरी आती जारी है, कमपन आने लगा है। आपके नाखुन, दान, तुच्छा बहुत फीके से पढ़ गए हैं और बहुत ज़दी तूटने लगे हैं, कमजोर होने लगे हैं। या आपके मूँ का स्वात बहुत करवा हो गया है, आपको कप्स की शिकाय करेंगे, तो इन सारी बिमारियों को आप जड़ से खतम कर सकते हैं। साथ में दूसरा जो दोश होता है, जग वो आसंतुलन हो जाए, यानि जो पित होता है, अगर उसका संतुलन बिगड़ जाए, तो हमारे शरीर में क्या-क्या प्रॉब्लम आने लगती है। अगर आपक अगर दोश आपका बिगड़ा है, तो आप मोटा पे के शिकार है, या आपका वजन कम नहीं होरा, तो समझ लीजिए कि आपका पित का जो संतुलन है वो बिगड़ चुका है आपके शरीर में। इससे आपको लूज मोशन हो सकते हैं, या आपको बवासीर हो सकती है, इसके आपको फेस करनी पर सकती है अगर आपका पित बिगड़ा हुआ है तो, इसके साथ साथ अगर आपके बाल समय से पहले सफेद हो रहे हैं, या आपकी जो तचा है बहुत धीली पढ़ गई है, और आपका जो रंग है वो बिलकुल पीला सा पढ़ता जा रहा है, खून की कमी दिखने लगी है, या आपको हमेशा यूरिन पास करते हैं, उसमें जलन होने लगती है, आपको पसीना या बहुत जादा आता है, या आपको हमेशा बेचैनी फील होती है, या शरीन में आपके कहीं भी फोड़े फून से या पिंपल्स की बहुत जादा शिकायत है, तो बिद्ध का संतूलन बना रहे, तो इसके लिए आपको क्या करना है, एक चमच अजवाइन को सुभा एक गलास पानी में उबालना है, और उसको खाली पेट पीना है, खाली पेट पीने के बाद जो पानी आपने पी लिया, उसके बाद अजवाइन को चबा चबा कर खा लेन दवाई दे देता है कि बस आपको डाइबेटीज आपको डेलिये दवाई खानी है, लेकिन वो कभी हमें नहीं बताता कि इसका इलाज भी है, इसको जड़से खतम भी किया जा सकता है, और डाइबेटीज होती क्यों है, लेकिन आज ही इंफोर्मिशन मैं आपको दूंगी, जब हमारे शरीर में पेंकरियास में इंसुलिन का पहुँचना बहुत कम हो जाता है, तो खून में गुलुकोस का जो स्तर होता है, वो बहुत बढ़ जाता है, ऐसी सिति को हम डाइबेटीज कहते हैं, अब आप सोचेंगे कि इंसुलिन क्या होता है, इंसुलिन एक हार्मोन है, जो हमारे पाचन ग्रंती द्वारा बनता है, इसका कारे क्या होता है, शरीर के अंदर जो भोजन होता है, उसको ये एनरजी में कंवर्ट करता है, और यही वो हार्मोन होता है, जो हमारे शरीर में शुगर की मात्रा को कंट्रोल करता है, लेकिन डाइबेटीज हो जाने पर शरीर को भोजन से एनर्जी बनाने में कटनाई होने लगती है क्योंकि ये वीक हो जाता है। कि आपका खाना जो है अच्छे से पचने लगा है आपके बॉड़ी में शुगर लेवल कम हो गया है और जिससे धीरे धीरे आपकी जो डाइबटीज है वो जड़ से खतम हो जाएगे और आपकी जो पर्मनेंट गोली थी वो हमेशा के लिए बंद हो जाएगी ऐसा ही अगर आ जगा ना ब्लड का क्लॉड बनाने लगता है जिससे कि हमारा दिल तक हमारा जो है खून ठीक से पहुंच नहीं पाता गाड़ा हो जाता है जिसकी वज़से हमें क्या होता है बीपी हाई होने पर हमाई जीधा हार्ट अटेक की प्रॉब्लम आ सकती है हार्ट फेल हो सकता है या brain stroke हो जाता या paralyze हो जाता है तो अगर आप चाहते हैं आपको इन में से कोई भी तकलीफ ना हो आपका BP कंट्रोल रहे तो कुछ मत करो सुबहा उठकर डेली कम से कम 4-5 गलास पानी पीओ जिससे कि आपकी शरीर जो है अंदर से बिल्कुल साफ होगा आपका BP कंट्रोल रहेगा और अजवाइन वाला पानी पीना शुरू करो दूसरी चीज़ अगर आपके शरीर में कहीं जोडो में बहुत ज़्यादा दर्ध हैता है गठिया की समस्या है बहुत पुरानी तो आप दवाई कर रहे हैं ठीक बात है लेकिन आपको उससे फिर भी अराम नहीं आ रहा तो मेरा ये नुस्खा ज़रूर ट्राय करें कि जब हमारे गठिया होता है जो जोडो में दर्ध होता है नसों में सूजन होती है वो क्यों होता है क्योंकि हमारे शरीर में यूरिक एसिड बढ़ जाता है मसल्ष हमारी कमजोर हो जाती है तो पहली चीज आपने अपनी डाइट पे ध्यान देना है अच्छी डाइट लेनी है और यूरिक एसिड क्यों बना जब हमारे शरीर में खून में जब एसिड की मात्रा बढ़ जाती है एसिट कैसे बनता है जब हमें खाना पच्टा नहीं है बलकि वो मारे शरीर में सणने लगता है तो वो एसिट बनना शुरू हो जाता है पानी के साथ साथ आप इसका अजवाइन का सेवन करें तो अजवाइन आपके शरीर से सारे दर्दों को हर चीज को बहुत अच्छे तरीके से एक्दम दूर कर देगी आप चाहे तो अजवाइन वाले पानी में थोड़ा सा काला नमक भी डाल सकते हैं जिससे आप खुद नोटिस करेंगे कि इससे आपका मेटाबॉलिजम अच्छा होगा आपका पाचन तंतर दुरूस्त होगा आपकी रोग प्रती रोधर श्रमता बढ़ेगी और आपके joint pain कैसे गायब हो गए आपको पता ही नहीं चलेगा इसके सासा जिन लड़कियों को अगर जब periods होते हैं तो बहुत जब दर्द होता है तो उसके लिए भी आपको मैं बचा देती हूँ कि 4 चमश आपने कच्छी अजमाई लेनी है दो चमश सेंधा नमक पीस कर दोनों को मिलाकर आधा आधा चमश तीन बार फक्की लेनी है रोजाना इससे आपके periods में आपको बिल्कुल pain होना बंद हो जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपके periods कितने अच्छ तरीके से निकल गए और आपको pain भी नहीं होगा तो इसका इस्तमाल इस तरीके से करें आपको आज का मेरा वीडियो कैसा लगा वो जरूर कमेंट करिएगा और इन सब चीजों को follow जरूर करिएगा क्योंकि एक अजवाइन का चमच आपकी जिन्दकी बदल देगा इतनी सारी बिमारियों से आप बचवाएंगे और वजन तो इतनी तेजी से कम होगा कि आप खुद देकर हैरान हो जाएंगे तो मिलते हैं ऐसे कुछ नई इनोवेटिव वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में बाई टेक केर और स्टेए हल्दी